नमस्कार, TRAINS AND TRAVEL में आपका MandhnaJunction से बहुत बहुत स्वागत है। ये वीडियो भेजा है हमको हमारे रेल फैन शिवकांत तिवारी जी ने। ये फर्रुखाबाद की दिशा है सामने, और इधर ये कानपुर अनवरगंज कानपुर की दिशा हो जाएगी। दो प्लेटफॉर्म्स हैं यहाँ पर MandhnaJunction जो है, और ये कानपुर फर्रुखाबाद वाली जो लाइन है उस पर पड़ता है। सिंगल इलेक्ट्रीफाइड लाइन है ये, एन ई आर जोन में आता है, इज्जत नगर मंडल में हमारे। और यहाँ पर ये जो जंक्शन है मंधना, ये जीटी रोड जो जाती है बिल्कुल इसके बराबर से निकलती है, उससे बिल्कुल लगा हुआ ये स्टेशन है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यात्री सुविधाएं कोई बहुत अधिक नहीं है यहाँ पर, और रन थ्रू लाइन जा रही है बीच में, दो प्लेटफॉर्म्स हैं यहाँ पर। शेल्टर आप देख सकते हैं सामने की दिशा में, छोटे-छोटे जो हैं शेल्टर यहाँ पर लगे हुए हैं। सामने आप देख सकते हैं दाहिने हाथ पे ये स्टेशन मास्टर का कक्ष है इधर, और आगे यहीं से फर्रुखाबाद वाली दिशा से ही दाहिने हाथ पे ट्रैक कट जाता है जो कि ब्रह्मवर्त यानी बिठूर जाता है, जिसकी आगे बात चल रही है कि उसको भी लाइन को एक्सटेंड किया जाएगा, सैफीपुर में जोड़ा जाएगा जो गंगा पार है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक ओवरऑल व्यू MandhnaJunction का पहली बार हमारे चैनल पर। ये पैनल रूम जहाँ पर होता है अंदर, उसका दृश्य है, किस प्रकार से यहाँ पर कार्य होता है रेलवे का आप देख सकते हैं। सामने सारे स्विचेस आपको नज़र आ रहे होंगे, लाइट्स जो हमारा ट्रैक यहाँ से जा रहा है मंधना का, सिग्नल्स किस प्रकार से हैं, तो उसकी सारी जानकारी यहाँ पर अंदर मौजूद रहती है। कहाँ पर कॉशन का सिग्नल है, कहाँ पर रेड सिग्नल जल रहा है। तो ये उसका एक मैप है, एक लेआउट है इस रेलखंड का जो MandhnaJunction है उसके अंदर का ये नज़ारा है ऑफिस का। स्टाफ यहाँ पर मुस्तैद है क्योंकि आजकल कोविड स्पेशल TRAINS जो हैं वो यहाँ से निकल रही हैं, जैसे कालिंदी एक्सप्रेस हो गई और बांद्रा से जो हमारी चल के लखनऊ आ रही है, जो स्पेशल TRAINS चलाई जा रही हैं कोरोना काल में। और समय सारणी आप देख सकते हैं यहाँ पर अंदर।
प्रतीक्षालय, बहुत ही छोटा सा प्रतीक्षालय है यहाँ पर, लेकिन देखिए साफ़ सुथरा है, मेंटेनेंस यहाँ पर ठीक है। और स्टेनलेस स्टील की अब यहाँ पर जो चेयर्स हैं वो लगा दी गई हैं और स्टील की चेयर्स मुझे लगता है ज़्यादा बेहतर रहती हैं। अंदर वॉशरूम्स हैं यहाँ पर, तो जन सुविधाएँ यहाँ पर ठीक ठाक हैं यात्रियों की। आप देख सकते हैं मंधना पे बाहर छोटे-छोटे गमले जो पॉट्स हैं उसमें थोड़ा सा सजावट की गई है। और देखिए डस्टबिन वगैरह हर चीज़ बहुत ही साफ़ सुथरी अपनी लगी हुई है, क्योंकि साफ़ सफाई पर, स्वच्छता पर रेलवे का विशेष ध्यान। और यात्रियों की भी ये ज़िम्मेदारी बनती है कि वो इस चीज़ का ध्यान रखें कि कूड़ा पर्टिकुलर जो स्पॉट है, डस्टबिन है, उसमें ही आप फेंकें, इधर उधर ना फेंकें, क्योंकि उससे भी बीमारी फैलती है। आप देख सकते हैं पूरे ही प्लेटफॉर्म्स पर इस समय सन्नाटा पसरा हुआ है। सिर्फ रेलवे कर्मी जो हैं, कर्मचारी यहाँ पर वही आ रहे हैं। पेयजल व्यवस्था यहाँ पर आसपास अभी सामान भी थोड़ा जो डंप है यहाँ पर आप देख सकते हैं वो हटाया जाएगा। कुछ सूचना भी यहाँ पर लगी हुई है, अलग-अलग बोर्ड्स पर चस्पा है। और जब बहुत जल्द यहाँ पे सीआरएस इंस्पेक्शन हो जाएगा बिठूर वाली लाइन का, जो ब्रह्मवर्त स्टेशन है, तो वो यहीं से होगा, MandhnaJunction से ब्रह्मवर्त तक। और उसके बाद जो लोकल ट्रेन्स है, मेमू रेलगाड़ियाँ, उनके संचालन की शायद शुरुआत हो जाए, क्योंकि बिठूर भी जो है एक तीर्थ स्थल है, हिंदुओं की पवित्र नगरी है कानपुर में, और कानपुर से बहुत पास में है। गंगा जी बहुत स्वच्छ है वहाँ पे पानी, क्योंकि कानपुर से फिर टैनरीज शुरू हो जाती हैं। हालांकि बहुत नकेल कसी है उत्तर प्रदेश सरकार ने, तो गंगा को अब प्रदूषण से मुक्त करने के लिए बहुत बराबर मुहिम चलती रहती है। तो ये MandhnaJunction का एक ओवरऑल व्यू पहली बार हम आपको TRAINS AND TRAVEL पर दिखा रहे हैं। और बहुत जल्द कुछ ट्रेन्स की वीडियोस जो यहाँ से स्किप करते हुए निकलती हैं, उनकी कोशिश है कि आप तक हम वो वीडियोस लेके आएँ और आपको दिखाएं कुछ ट्रेन एक्शन। ये सब बहुत छोटी-छोटी जगहें हैं, जो जगह हैं यहाँ पर जीटी रोड बगल से जाती है हाईवे, जिससे आप दिल्ली की तरफ यात्रा करते हैं और कलकत्ता की तरफ। सबसे पुरानी सड़क में से एक है जीटी रोड, जो शेरशाह सूरी थे उन्होंने इसको बनवाया था। जीटी रोड को ग्रैंड ट्रंक रोड कहलाती है ये। जब चार लेन के हाईवेज़ नहीं थे तो ये जीटी रोड जो है और एक्सप्रेसवेज नहीं बने थे, तो जीटी रोड ही एकमात्र ऐसा हाईवे थी जो सबसे बड़ा हमारा उत्तर भारत में आप कह सकते हैं हाईवे था, जो कि कलकत्ता के पास से शुरू होता था, कोलकाता जो अब हो गया है, और पाकिस्तान तक जाता है वो।
अमृतसर होते हुए शायद। तो काफ़ी लंबी जीटी रोड है, उसी के ठीक बगल में MandhnaJunction है। ये फर्रुखाबाद की दिशा है। इधर प्लेटफॉर्म्स यहाँ पर आप देख सकते हैं, बहुत ऊंचे नहीं है, मध्यम लेवल के हैं, लो लेवल जिसको हम कह सकते हैं। एक इटिया नहीं है, जैसे हॉल्ट के होते हैं वो तो एक इटिया होता है, चूँकि ये जंक्शन है तो थोड़े से यहाँ पर जो प्लेटफॉर्म है कम ऊंचाई के हैं, लेकिन इस पर भी रेलवे को ध्यान देना चाहिए कि जो प्लेटफॉर्म्स की एक ऊंचाई है, क्योंकि यात्री कहीं भी चढ़ेंगे, बुज़ुर्ग हैं, महिलाएं हैं, प्रेग्नेंट हैं, जो गर्भवती महिलाएं हैं, बच्चे हैं, तो प्लेटफॉर्म की एक हाइट, स्टैंडर्ड हाइट जो होती है वही सब जगह होनी चाहिए। ऐसा हालांकि नहीं होता है, लेकिन अब रेलवे को इस ओर कोशिश करनी चाहिए। लंबी लंबी रेलगाड़ियाँ हो गई हैं और प्लेटफॉर्म्स की जो ऊंचाई है वो उतनी नहीं होती पर्याप्त, जिससे कि कोच में आसानी से कोई वृद्ध हैं या किसी के घुटनों में अगर प्रॉब्लम है, अर्थराइटिस है किसी को, या कोई अपना घुटना रिप्लेसमेंट करा के नहीं सर्जरी जो होती आया, तो वो ट्रेन में चढ़ नहीं पाएगा, क्योंकि जो प्लेटफॉर्म है वो नीचा होता है और जो ब्रॉडगेज के डब्बे हैं उनकी हाइट काफ़ी होती है। तो इस ओर भी रेलवे को अब ध्यान देना चाहिए। जो इस प्रकार के जंक्शन पॉइंट्स हैं, जंक्शंस हैं, छोटे-छोटे जो स्टेशंस हैं, जहाँ पर जो भी सुविधाएं हम बढ़ा सकते हैं, एक साथ तो सारे स्टेशंस पर संभव नहीं होगा इन्वेस्टमेंट करना, लेकिन एक फेस्ड मैनर में धीरे-धीरे करके जो इस प्रकार के जंक्शंस हैं, चाहे चार या पाँच भी रेलगाड़ियाँ रुकती हों, लेकिन कम से कम जो प्लेटफॉर्म्स हैं, चाहे एक प्लेटफॉर्म हो या दो प्लेटफॉर्म हो, उसकी ऊंचाई पर्याप्त होनी चाहिए ताकि कोई भी मुसाफिर जो डिब्बे में चढ़े ट्रेन में उसको दिक्कत ना हो। तो ये कुछ बातें भी चैनल के माध्यम से बीच-बीच में मैं रेल अधिकारियों तक पहुंचाता रहता हूं, जो प्रॉब्लम्स हैं। तो उम्मीद है इस पर ध्यान दिया जाएगा, इस ओर भी आप ध्यान देंगे। बेंचेस और छोटे-छोटे शेल्टर्स यहाँ पर देखिए लगे हुए हैं MandhnaJunction पर। तो उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा।